Hello guys, welcome back to YouTube channel agriculture and GK. मेरा नाम है Shreya मंडल और आज मैं ASRB NET Nematology Previous Year Solved Paper 2019 जो कि मेमोरी बेस्ड है और उसके डिस्कशन करने वाली हूँ। और ये वीडियो आपको मिल जाएगी Agriculture & GK के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि asrb net उसके साथ एफसीआई और अदर्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ऑल ओवर इंडिया में एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर्स के जितने भी एग्जाम्स होती है उसके solve papers, memory based questions, उसके लिए मॉक टेस्ट, लेक्चर सीरीज यहाँ पर आपको मिल जाएगी। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। Father of nematology, father of nematology के जो नाम हम लोग जाना जाता है फादर ऑफ निमाटोलॉजी की, ये हो जाएगी H C Bastian. Father of American modern nematology, तो फादर ऑफ निमाटोलॉजी के हो जाएगा बास्टियन। जब ये हो जाएगा मॉडर्न निमाटोलॉजी या अमेरिकन निमाटोलॉजी तो ये इस नाम से जाना जाता है N A Cobb. Abnormal increase in the number of cells, तो जब सेल्स के एबनॉर्मल इंक्रीज जो माइटोसिस मियोसिस जो सेल सेल डिवीजन से जो सेल नंबर से सब मेंटेनेंस होती है, जब सेल नंबर एब्रप्टली एबनॉर्मलिटी इंक्रीज हो जाती है उस स्टेज को बोलता है, उस स्टेज को बोला जाता है हाइपरप्लेशिया साइंटिफिक टर्म से, टर्मिनोलॉजी से। जब abnormal increase in the size, तो जब नंबर इंक्रीज हो जाएगी मतलब एक सौ दो, दो, एक से दो और दो के बाद हो जाएगा छः आठ, इस तरीके के अगर सेल डिवीजन होके नया सेल जो जनरेट होगा उसका नंबर अगर एबनॉर्मल इंक्रीज हो जाएगी वो हो जाएगा हाइपरप्लेशिया। जब सेल का साइज या टिश्यू साइज जब इंक्रीज हो जाएगी एबनॉर्मली, उस कंडीशन का हम लोग बोलेंगे हाइपरट्रॉफी। नेक्स्ट जो है hypertrophy and hyperplasia form at feeding feeding site feeding site of Meloidogyne, जो कि एक निमा निमाटोड है। हाइपरट्रॉफी हाइपरप्लेशिया दोनों ही कंडीशन फीडिंग साइट में होती है due to the due to the infestation, due to the attack of Meloidogyne, जो कि एक निमाटोड है, रूट निमाटोड है। Mentek disease of rice, Mentek rice के मेंटेक डिजीज ये क्यों होता है? Due to the rice root nematode. The entire names of the nematode corrected by, तो निमाटोड की जो नेम्स पहले जिस तरीके की होता है, जो सिचुएशन जो मॉडर्न स्टेज में जिस तरीके की इनका नाम जैसे दिया गया है, ये करेक्शन हुई थी by the by Philip Zeeb in 1936। Root lesion nematode जो कि Pratylenchus coffee is a serious pest coffee in South India. तो रूट लेसन निमाटोड है जो जो कॉफ़ी स्पीशीज़ के लिए सबसे हार्मफुल होती है, सीरियस पेस्ट होती है प्लेटिलेंचस कॉफ़ी। और ये अब पता चल रहा है कि कॉफ़ी इसका सबसे प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी होती है साउथ इंडिया में, तो इसे साउथ इंडिया में ये सीरियस पेस्ट कैटेगराइज किया है। नेक्स्ट जो है बोरोइंग निमाटोड जो कि रोडोफ्लस सिमिलिस, और बोरोइंग निमाटोड रोडोफ्लस जो कॉज करते हैं severe damage to the fruit crops और any type of spices and its spreading decline of the citrus in the Florida. तो ये बोरोइंग निमाटोड का नाम है रोडोफिला, रोडोफिलस, अ, सिमिली, जो कि एक बोरोइंग निमाटोड है, जो कि फ्रूट क्रॉप एंड स्पाइसेस के लिए, अ, क्या सीरियस पेस्ट है, सीरियस निमाटोड है। और इसका जो स्प्रेडिंग ये डिक्लाइनिंग हो रहा है जो सिट्रस इन फ्लोरिडा में। Citrus nematode, uh, cause the slow decline and dieback of citrus. Uh, तो सिट्रस निमाटोड जो कि है वो सिट्रस में जो डाईबैक डिजीज एंड जो स्लो डिक्लाइन डिजीज ये कॉज करती है। Reniform nematode is the second important nematode of vegetables after root knot nematode. Root knot nematode जो मेलोइडोगाइन है उसके बाद जो रेनिफॉर्म निमाटोड है ये nematode second most important nematode for in case of vegetables, मतलब इसका, अ, इन्फेक्शन, अ, रेट या इसका डैमेजिंग से ये इसका, अ, सेकेंड इंपॉर्टेंस की प्लेस दिया गया है। The nematode body is basically bilaterally symmetrical. Nematode, nematode body का अगर डाइसेक्ट करते हैं तो वो मिल जाएगी बायलैटरली, मतलब दोनों साइड से सिमेट्रिकल होती है, दोनों साइड से, दोनों हाफ में। Curvature of nematode body is always towards the ventral side except in case of Dros-, Dorsella, which, uh, curve in a C shape towards the dorsal side. Generally जो nematode के बॉडी होते हैं जो कर्वेचर, कर्वेचर होती है वो वेंट्रल साइड में होती है, मगर, अ, क्या हो जाएगी जो डॉर्सेला टाइप की जो निमाटोड्स होती है उनके बॉडी में जो सी शेप कर्व होती है towards the dorsal, uh, dorsal side में, जो वेंट्रल साइड डॉर्सल साइड उसी हिसाब से दिया है नाम। एम्फिड्स, एम्फिड्स के बाद all the natural openings, all the natural openings of nematode are situated in the ventral side. तो, अ, नेक्स्ट जो है नेचुरल निमाटोड में जो, अ, नेचुरल ओपनिंग होती है ये सिचुएटेड होती है ऑल जनरली ये होती है वेंट्रल साइड में। नेक्स्ट जो, अ, अ, क्वेश्चन है कि एम्फिड, एम्फिड क्या बोलता है, अ, जो एम्फिड क्या है, paired, uh, chemosensory organ. Amphid are the chemosensory organs located near lip region and play important role to finding the host cell. तो एम्फिड में जो है पेयर्ड केमोसेंसरी ऑर्गन होती है एम्फिड, और ये होती है लिप रीजन में प्रेजेंट होती है और ये इंपॉर्टेंट रोल होती है to finding the host cell, जो कि निमाटोड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और जो वेंट्रल साइड डोर्सल साइड की मैं बात, बात बोल रही थी, ये आप लोगों के समझने के लिए मैं एक बार बोल देती हूँ। वेंट्रल साइड एक्चुअली जो सरफेस जो बाहर की जो, अ, पोर्शन होती है refers to the front of the lower side होती है सरफेस, वो हो जाएगा वेंट्रल साइड। नेक्स्ट जो है जो फाज्मिड, फाज्मिड क्या है, these are paired chemoreceptors in function and found on the lateral side in the posterior region of the nematode. Nematode की पोस्टीरियर रीजन में फाज्मिड प्रेजेंट होती है, ये भी पेयर्ड, पेयर्ड ऑर्गन होती है और ये भी ये केमोरिसेप्टर्स होती है। केमोसेंसरी ऑर्गन मतलब केमिकल जो भी सिक्रेशन हो रहा है, रिलीज हो रहा है, उसको सेंस कर पाते हैं ये ऑर्गन एम्फिड। और फाज्मिड भी केमोरिसेप्टर्स होती है इन फंक्शन।
एंड ये प्रेजेंट कहाँ होती है? Lateral side in the posterior region of the, मतलब पिछले पोर्शन में प्रेजेंट होती है फाज्मिड। डेरिड, डेरिड ये भी एक पेयर्ड स्ट्रक्चर होती है जो कि एक्सक्रीटरी पोर के ऑपोजिट में प्रेजेंट होती है और ये मेकानो रिसेप्टर्स इन फंक्शन होती है। तो हर एक का अलग अलग फंक्शंस होती है। एम्फिड का फंक्शन होती है फाइंडिंग द होस्ट सेल जो कि लिप रीजन में प्रेजेंट होती है। फाज्मिड, फाज्मिड प्रेजेंट होती है posterior region of the nematode में जो कि केमोरिसेप्टर एज ए फंक्शन काम प्ले करते हैं रोल। और डेरिड जो कि एक मेकानो रिसेप्टर की फंक्शन है जो कि opposite of the excretory pore. Circulatory और the respiratory system are absent in nematodes. Circulatory और द रेस्पिरेटरी सिस्टम जो निमाटोड में एब्सेंट होती है, जो कि इंसेक्ट में प्रेजेंट होती है और इसीलिए इंसेक्टिसाइड ये सबका मोड ऑफ एक्शन ज़्यादा है, इसीलिए निमाटोड, निमाटोड डैमेज या killing of nematode is serious, serious thing, क्योंकि इतना आसानी से निमाटोड को आप किल नहीं कर पाओगे। Number of molting in nematode generally 4. It means the nematode have 4 larval stages. तो लार्वल में जो अगर पूछा जाता है कि how many stages are there in larval stages in nematode, तो ये हो जाएगा काउंटिंग करके 4 लार्वल स्टेजेस होती है। तो larval stage and moulting stage जो कि जो मॉर्फोजेनेसिस नाम से बोला जाता है, तो मोल्टिंग इन निमाटोड होती है 4। नेक्स्ट जो है इन प्लांट पैरासाइटिक निमाटोड, जो मतलब जो निमाटोड प्लांट में एज ए पैरासाइट होस्ट के होस्ट होती है प्लांट, तो प्रेजेंट होती है जो फर्स्ट मोल्ट जो J one occurs within the eggs and stylet bearing the second larval stage जो कि जे टू आर रिलीज्ड। तो यहाँ पर दो स्टेज हो रही है पैरा, प्लांट पैरासाइटिक निमाटोड में, एक होता है जे वन जो कि फर्स्ट मोल्टिंग स्टेज है, सेकेंड लार्वल स्टेज होती है जे टू। जो फर्स्ट, जो फर्स्ट स्टेज होती है ये एग्स के अंदर ही, जब ये एग्स में रहता है तब ये हो जाएगी J one stage occurs within the eggs and also the and also stylet bearing. और जो से जे टू स्टेज में जब ये ट्रांसफर हो जाएगा तब इसका स्टाइलेट फॉर्मेशन होती है। Anguina tritici undergoes quiescent in the J two for up to twenty eight to thirty two years. तो एंगुइना ट्रिटिसी निमाटोड्स में क्या देखा जाता है, जो जे टू स्टेज जो सेकेंड लार्वल स्टेज जो क्विसेंट स्टेज होती है, तो ये स्टेज में जैसे कोई भी मेटाबॉलिक फंक्शंस को स्टॉप कर देते हैं, सीज कर देते हैं, तो twenty eight to thirty eight, thirty two years तक ये क्विसेंट स्टेज में प्रेजेंट होती है। डाइटालेंचस डिप्सी, डिप्सी ये हो जाएगी फोर्थ स्टेज, जो मैं बोलती हूँ मोल्टिंग कितना नंबर था, मोल्टिंग स्टेजेस था 4, तो जे वन जे टू जो जे फोर्थ जो फोर्थ स्टेज होती है वो, वो अंडरगोज द क्विसेंट स्टेज जो कि डाइटालेंचस डिप्सी में, ये पर्टिकुलर डाइटालेंचस डिप्सी में ये होती है कि फोर्थ स्टेज के बाद ये क्विसेंट स्टेज चले जाते हैं। और एंगुइनस ट्रिटिसी में ये स्पेसिफिकली होती है जो कि जे टू स्टेज में जो क्विसेंट होती है वो up to twenty eight to thirty two years तक इसी क्विसेंट स्टेज में प्रेजेंट होती है। Majority of the plant pathogenic nematodes belong to class uh, Secernentea and order Tylenchida. तो प्लांट पैथोजेनिक निमाटोड की जो मेजर क्लास होती है दोनों क्लास से बिलोंग करती है, एक हो जाएगा सिसरनेंटिया एंड ऑल्सो टाइलेंचिडा, ये दो ऑर्डर है। तो इसके बाद मैं आपको बोल सकती हूँ कि entomology के ऊपर निमाटोलॉजी के लिए ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट प्रेजेंट है Agriculturegk यूट्यूब चैनल पे, आप वो प्लेलिस्ट पे जाके एक बार देख सकते हो। The Tylenchulus in Tylenchulus cuticle is marked with transverse striation known as stria, and these are deep in, uh, Chrysonematidae and also called the annuli or spine on the posterior margin and also useful for the taxonomic importance. मतलब taxonomically अगर निमाटोड को, uh, अगर ग्रुप में या जेनस स्पीसीज वाइज अगर आपको क्लासीफाई करना होगा तो इसीलिए टैक्सोनॉमिक इंपॉर्टेंस के लिए इसका डिस्टिंक्ट, uh, सैलिएंट फीचर, डिस्टिंक्ट, uh, फीचर्स आप बोल सकते हो इस तरीके की जो स्ट्राइएशन ये एनुअली प्रेजेंट होती है उसके बेसिस में। तो टाइलेंचिस जो कि और एक मेजर, अ, अ, निमाटोड जो प्लांट निमाटोड क्लास है उसमें जो क्यूटिकल होती है वो, अ, मार्क होती है विथ ट्रांसवर्स स्ट्राइएशन और इस स्ट्राइएशन को बोला जाता है स्ट्री, अ, स्ट्राई और ये डीप होती है इन द सार्को, अ, क्रिसो निमाटो निमाटिडी में ये डीप होती है स्ट्राइएशन का डीप लेवल पर आप देख सकते हो और इसको बोला जाएगा annuli of the spine of the scale जो कि पोस्टीरियर मार्जिन में, मार्जिनल में जो स्केल में, अ, स्किन में प्रेजेंट होती है पोस्टीरियर पोजीशन में। Only epidermis और the hypodermis is metabolic curve unicellular layer. तो यहाँ पर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो, अ, प्रेजेंट होती है यूनिसेलुलर लेयर में, तो ये मेटाबॉलिक एक्टिविटी ये होती है हाइपोडर्मिस और ओनली द एपिडर्मिस, अ, लेयर में। इन टाइलेंचिट्स, अ, जो जहाँ पे यूनिसेलुलर लेयर प्रेजेंट होती है तो हाइपोडर्मिस एपिडर्मिस मेटाबॉलिक एक्टिविटी, अ, प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट जो इन द, uh, टाइलेंचिस, टाइलेंचिस और एक ये जो इंपॉर्टेंट क्लास है प्रेजेंट इन द स्टोमा और द बैकल कैविटी और स्टाइलेट, और hence the Tylenchus name the stoma, uh, stomostylate and it is use for the piercing in the plant cells. तो टाइलेंचिस के बारे में और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या है कि जो, uh, टाइलेंचिस इन, uh, प्रेजेंट होती है stoma the buccal cavity the stylet, मतलब स्टाइलेट, बैकल कैविटी और स्टोमा इस तरीके की, uh, जो स्ट्रक्चर ये प्रेजेंट होती है टाइलेंचिस में और ये प्रेजेंट होती है, स्टोमा प्रेजेंट होती है, इसीलिए इसका और एक नाम है स्टोमा स्टाइलेट। एंड ये इसका पर्पस क्या है, स्टोमा स्टाइलेट का फंक्शन है कि प्लांट सेल को पियर्सिंग के लिए, मतलब इन, जो इन्फेक्शन जो थ्रेड हो जाएगा उसके पहले आपको पियर्सिंग करना पड़ेगा प्लांट सेल से, तो ये पियर्सिंग के लिए हेल्प करते हैं stoma, stoma stylet. Stomostylate develop from fusion of the cells of the buccal cavity in Tylenchites. Tylenchites में क्या जो बैकल कैविटी था उसको वो सेल वॉल्स के फ्यूशंस के, अ, फ्यूशन से स्टोमोस्टाइलेट डेवलप होती है। In some nematodes rectal glands 3 in female and 6 in males are present. मतलब निमाटोड में रेक्टल ग्लैंड होती है, फीमेल में 3 नंबर में प्रेजेंट होती है और मेल में 6 प्रेजेंट होती है। They are responsible for production and this rectal glands में क्या प्रोडक्शन के लिए ये, अ, रिस्पॉन्सिबल होती है। जो फीमेल्स में कितना प्रेजेंट होती है ती-, 3 और मेल्स में कितना प्रेजेंट होती है फाउंड आउट होती है, अ, मेल्स में ये हो जाएगा सिक्स। अ, नेक्स्ट जो है of the gelatinous matrix in which eggs are laid, और it is normally feature of the Dorylaimide but it has, it has also been reported in Meloidogyne. मतलब ये पर्टिकुलरली जो, अ, रेक्टल ग्लैंड्स प्रेजेंट हो रही है responsible for the production of the gelatinous matrix in which the eggs are laid. मतलब एग लेइंग जो हाँ, उसको कवर करके जिलेटिनस मैट्रिक्स होता है टू प्रोटेक्ट द एग्स, और इस ये जिलेटिनस मैट्रिक्स जो जहाँ से सिक्रेटेड होता है ये होता है रेक्टल ग्लैंड्स। और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये जो कैरेक्टरिस्टिक ये डोरिलेमाइड में होती है normal as a normal feature, but Meloidogyne nematode में भी ये फीचर, अ, दिखा गया है, रिपोर्टेड है। नेक्स्ट जो है एफेलेंचॉइड्स एसोसिएटेड विद स्ट्रॉबेरी डिजीज, और इस डिजीज का नाम हो जाएगा स्प्रिंग क्रिम्प और द समर क्रिम्प। एफेलेंचॉइड्स स्ट्रॉबेरी में स्प्रिंग, अ, स्प्रिंग क्रिम्प या समर क्रिम्प डिजीज को कॉज करते हैं। Root rots cause on the potato tuber by the Ditylenchus destructor. तो ये जो, अ, क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पोटैटो ट्यूबर में, पोटैटो ट्यूबर में जो रॉटिंग होती है, जो रूट रॉटिंग डिजीज होती है, तो ये जो निमाटोड्स के कारण हो जाती है, ये हो जाएगी डाइटालेंचस डिस्ट्रक्टर के कारण। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो है, जो जिस हम लोग जो, उम, सिम्टम्स में पढ़ते हैं नेक्रोसिस या लेसन्स, इस तरीके की जो, अ, सिम्टम्स हम लोग देख पाते हैं, इसका कारण क्या होता है, ये ड्यू टू द अटैक और of the Pratylenchus and the Rhodophila similis. इस तरीके के निमाटोड जब, अ, प्लांट सेल से प्लांट सेल को इन्फेक्ट कर देते हैं और उसके, उसके ऊपर, ए, ए, मतलब वहाँ पर रहना स्टार्ट कर देते हैं, तो तब जाके लेसन्स नेक्रोसिस टाइप का सिम्टम, अ, आप नेकेड आई पे देख सकते हो। उससे पहले आप समझ भी नहीं पाओगे कि वहाँ पर नेमेटोड इन्फेक्शन हुआ है कि नहीं। और इस तरह जो, जो पर्टिकुलर जो निमाटोड ये कॉज करते हैं ये हो जाएगा Pratylenchus and also the Rhodopila similis. First journal of nematology in the world, world में फर्स्ट जर्नल निमाटोलॉजी क्या, उसका नाम क्या था, निमाटोलॉजिया। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Nematode possess six stages in the life cycle. तो क्या था, मोल्टिंग स्टेज या लार्वल स्टेजेस है चार, और यहाँ पर क्या है लाइफ साइकिल में, तो आप ये तो पता चल गया कि चार हो जाएगा लार्वल स्टेज और द जुवेनाइल स्टेजेस, इसीलिए जे से इसको, अ, कैपिटलाइज करके डिनोट किया जाता है, J one, J two, J three, J four. और इसके साथ हो जाएगा एक एग, एक स्टेज, और एक स्टेज को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग से क्या होता है, बाहर से जिलेटिनस मैट्रिक्स, अ, का डेवलपमेंट, डेवलप किया जाता है निमाटोड में, और उसी के साथ जो फाइनल स्टेज वो हो जाएगा, वो हो जाएगा एडल्ट स्टेज। नेक्स्ट जो है most, uh, of the plant parasitic nematode generally attack on the roots. तो ये दिखा गया है कि निमाटोड जनरली प्लांट की जो ऑर्गन्स में होता है, जो लीफ हो जाएगा, स्टेम, लीफ, uh, या कोई भी और रूट, इनमें से रूट सबसे ज़्यादा इन्फेक्शंस होती है प्लांट पैरासाइटिक निमाटोड की on the roots. Oesophagus of nematode is consist of three parts and इस पार्ट को बोला जाएगा ट्राई रेडियल सिमेट्री। तो जनरली निमाटोड का अगर डाइसेक्ट करते तो ये हो जाएगा बायलैटरल सिमेट्री। और निमाटोड की इसोफेगस जो है ये तीन पार्ट से, अ, थ्री पार्ट्स होती है इसोफेगस इसोफेगस में, और ये इसको बोला जाएगा ट्राई रेडियल सिमेट्री, मतलब यहाँ पे भी सिमेट्री आपको दिख जाएगा। The oral aperture is basically surrounded by six lips, means छः लिप्स से प्रेजेंट हो जाएगी ओरल एपर्चर में, और इसको बोला जाएगा हेक्सारेडियल सिमेट्री। मतलब इसीलिए इसका नाम, जब इसोफेगस में थ्री पार्ट्स था तो इसके हो जाएगा ट्राइरेडियल, और ओरल एपर्चर में क्या हो जाएगा, लिप्स लिप्स रहेगा six six in number, six lip रहेगी, इसके लिए ये इसका नाम हो जाएगा हेक्सा, हेक्सा मतलब सिक्स, हेक्सारेडियल सिमेट्री, और ये हो जाएगा triradial symmetry. Marigold the tagetes and the garlic act as an anti antagonist, और ये एंटीगोनिस्ट होती है to the root knot nematode, root knot nematode के लिए। जब अगर गार्लिक में गार्लिक या टेजेटस ये प्लांट अगर आप उस जो इन्फेक्टेड जो फील्ड है, इन्फेक्टेड फील्ड में अगर आप उसको प्लांट कर देते हो तो रूट नॉट निमाटोड आसानी से आप कंट्रोल कर पाओगे, क्योंकि कुछ केमिकल्स प्रेजेंट होती है, रिलीज होती है जो कि रूट नॉट निमाटोड के लिए हार्मफुल होती है, नहीं बच नहीं पाया पता है रूट नॉट निमाटोड। तो इसीलिए marigold and the garlic as act as a antagonist, मतलब इस एक का ग्रोथ होगा और इस एक का प्रेजेंस है और एक का डेथ हो जाएगा, इसलिए एंटीगोनिस्ट होता है। एक दूसरे का ग्रोथ में दोनों म्यूचुअली सपोर्ट नहीं करते तो वो इसीलिए एंटागोनिस्ट हो जाएगा। जैसे हो जाएगा साइनर्जिज्म, जो म्यूचुअलिज्म, कम्युनलिज्म, ये सबसे हो जाएगा antagonist. All genera of virus vector nematodes belong to order Dorylaimidae. तो जनरली जो वायरस वेक्टर निमाटोड्स होती है तो ये हो जाएगी जनरली डोरिलेमाइडी जो ऑर्डर्स होती है इसमें virus vector nematode groups belong करते हैं। All genera of the virus vector nematodes have, तो जो वायरस वेक्टर निमाटोड्स ये इसमें क्या रहेगा, auto parasitically mode of feeding, क्योंकि फीडिंग तो चेक करना पड़ेगा और इसके लिए auto auto parasitically mode of feeding, ये स्पेशल कुछ फीचर्स देखा गया है वायरस वेक्टर निमाटोड्स में। Nematode transmitted only RNA viruses, मतलब जब आरएनए वायरस को निमाटोड एक प्लांट से दूसरे प्लांट में या एक इन्फेक्टेड प्लांट से एक हेल्दी प्लांट में ट्रांसफ़र करेगा या ट्रांसमिट करेगा। By growing up a non, non-host crop in between two susceptible ones, uh, the population level of the nematode is brought down below uh, dam the damaging threshold level, and it is an example of cultural control of the crop rotation. तो यह क्रॉप रोटेशन इसका डेफिनेशन ही ऐसा है, जब दोनों, जो मैं बोल रही थी कि अगर इन्फेक्टेड क्रॉप फील्ड में अगर आप कोई भी नॉन होस्ट क्रॉप जैसे टेजेस्टा से इस तरीके की अगर आप क्रॉप शो करते हो तो जब वो नॉन होस्ट क्रॉप अगर टू ससेप्टेबल वंस का अगर आप ग्रो करते हो तो निमाटोड का पॉपुलेशन से ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाता है बिलो the threshold level, मतलब जब प्लांट के लिए वो डैमेज हो सकता है या डेथ किल ज़्यादा हो सकता था। तो डैमेज लेवल अगर थ्रेशोल्ड के लेवल हो जाएगा तो आप इस तरीके की उसका जो ग्रोथ निमाटोड पॉपुलेशन अब उसको भी कम करोगे और जो damaging of the crop crop plants economical damaging वो भी आपको कम हो जाएगा। इस तरीके की जो कल्चर, ये कल्चरल कंट्रोल है, ये क्रॉप रोटेशन है। नेक्स्ट जो है approximately 50% of known nematode species are marine, 25% are free living species found in the soil और fresh water, 15% are parasites of animals and 10% of known nematode species are parasite of the plants. तो निमाटोड स्पीशीज में जो 15% मेराइन ग्रुप मतलब एक्वा से होता है, सॉइल एंड वाटर जो मेरीन मतलब जो ओशियंस में होती है, जो 25% जो कि फ्री लिविंग होती है, जो सॉइल एंड फ्रेश वाटर में रहता है, और जो 15% होती है वो पैरासाइट होती है ऑफ एनिमल्स में, और 10% निमाटोड स्पीशीज होती है प्लांट के लिए parasite. Nematodes are also known as eel worm in Europe. तो निमाटोड इसका और एक नाम है जो इल वर्म, जो कि यूरोप में इल वर्म नाम से निमाटोड को इंडिकेट किया जाता है, जाना जाता है। Nemas in the United States and round worm by the zoologist. तो निमाटोड का uh, कुछ कुछ नाम यहाँ पर दिखा, एक ही ऑर्गेनिज्म के कितना सारा नाम, जो यूरोप में इसको इल वर्म बोला जाता है, जूलॉजिस्ट इनको राउंड वर्म नाम से आ, मतलब इंडिकेट किया है, और जो नेमास जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में नेमास नाम से ये साइंटिफिकली रिपोर्टेड है। Nematodes are belongs to animal kingdom, they are triploblastic. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निमाटोड एक्चुअली कौन सी किंगडम से बिलोंग करती है कि ये एनिमल किंगडम से बिलोंग करती है, और इसको क्या बोलते हैं, ट्राइफोब्लास्टिक। यहाँ पर क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ट्राइफोब्लास्टिक। अनसेगमेंटेड बायलैटरल सिमेट्री, जो मैं बोल रही थी डाइसेक्ट करने से दो दो डिविजन हो जाएगा, तो bilateral symmetrical, pseudo pseudocoelomate and also having well developed reproductive and also nervous and excretory digestive system, whereas the circulatory and the respiratory system are absent but governed by the pseudo uh, coelomic uh, fluid, uh, fluid से। तो निमाटोड में ये एनिमल किंगडम ये एक हो गया, ये ट्राइफोब्लास्टिक, ये दो पॉइंट है इंपॉर्टेंट, जो कि अनसेगमेंटेड होती है, बायलैटरल सिमेट्रिकल होती है और इसमें प्रेजेंट होती है स्यूडोकोक्यूलोमेट। इसका फंक्शन क्या है, एज निमाटोड में कोई भी सर्कुलेटरी सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं है, वो वाला काम करते हैं स्यूडो कोक्यूलोमिक फ्लूइड। और यहाँ पर वेल स्ट्रक्चर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होती है, नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होती है, एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रेजेंट होती है, as well as digestive system भी प्रेजेंट होती है। एक्सक्रीटरी पोर जो कि एक्सक्रीटरी सिस्टम से uh, अं, अंदर पर होती है, तो excretory pore is located in the anterior mid ventral line close to the nerve ring. Nerve ring की uh, करीब जो एंटीरियर मिड वेंट्रल लाइन होती है वहाँ पर एक्सक्रीटरी पोर लोकेटेड होता है। तो इसी के साथ आज के जो सेशन था SRB NET Nematology के लिए मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन 2019, बहुत बढ़िया सेशन ये होने वाला है। अगर आपको पसंद आया है तो इसको आप लाइक कीजिए। और थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।